और हरियाणा में दूसरे चरण में होने वाले पंचायत और जिला परिषद चुनाव के मद्देनजर वार्ड नंबर 7 से जिला पार्षद की उम्मीदवार पिंकी यादव मोकलवास ने अपने वार्ड में डोर टू डोर कैंपेनिंग की है और लोगों से वोट की अपील की गई। इसे लेकर हमारे संवाददाता ने उनसे खास बातचीत की है। क्या कुछ कहा गया, सुने।
हरियाणा में निकाय चुनाव का सेकंड फेज शुरू हो गया और 9 तारीख को तमाम वोटर अपने वोट का उपयोग करेंगे। और गुरुग्राम जिले की मैं बात करूं, वार्ड नंबर 7 से जिला परिषद जन पंचायती उम्मीदवार पिंकी यादव मोकलवास ने भी अब कहीं ना कहीं प्रचार को तेज कर दिया। और इसी के चलते मैं आपको उनके बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा बता दूं, क्योंकि वो टीचिंग लाइन से ताल्लुकात रखती हैं, लेकिन अब वो लोगों की सेवा करने के लिए, समाज सेवा करने के लिए राजनीति में आए। मेरे साथ पिंकी यादव मोकलवास मौजूद हैं। पिंकी जी, आप टीचर थे और एकदम आप राजनीति में हैं, क्या कारण है, किस तरीके का जो है विजन लेके आप राजनीति की तरफ आप आगे?
मैं समाज सेवा करना चाहती हूँ। मैंने देखा समाज में बहुत सी कुरीतियाँ हैं जिन्हें हमें ख़त्म करना चाहिए, जो लोगों ने ख़त्म नहीं किया है। हमारे यहाँ पे शिक्षा, कन्याओं, विशेषकर कन्याओं के लिए और, और भी बाकी एजुकेशन का बहुत बड़ी समस्या है, उसे मैं अपग्रेड करना चाहती हूँ। और मतलब कि कुछ लोग मुझसे मिले भोड़ा कला में, हम डोर टू डोर कर रहे थे, उस टाइम भी किसी ने मुझसे कहा कि मैडम यहाँ पे शिक्षा का कोई दो अक्षर बताने वाला तक नहीं है, तो उनका कुछ समाधान करें। तो हम स्कूलों को अपग्रेड करेंगे और जो हमारी जो समस्याएं हैं, जो साफ सफाई का है, गली मोहल्ले का है, सड़कों का है, लाइटों का है, उनका समाधान करेंगे। यहाँ पे कुछ भी समस्याएं, मतलब कि समस्या ही समस्या है, समाधान कोई कर ही नहीं रहा, तो हम उनका समाधान करना चाहते
मैं मैं बात मैं मैं बात करूं, आप एक महिला है और महिला सुरक्षा कहीं ना कहीं एक बड़ा मुद्दा है, क्योंकि आप मूल तौर पे देखा जाता है महिलाओं के साथ अत्याचार बढ़ रहे हैं और इसी के चलते ग्रामीण आंचल में जो बच्ची हैं उनको बाहर पढ़ने नहीं दिया जाता।
हाँ जी, ग्रामीण आंचलों की महिलाओं को, लड़कियों को यहाँ पे मतलब कि बाहर भेजा नहीं जाता और यहाँ पे शिक्षा का अभाव है, तो हम स्कूल को अपग्रेड करना चाहेंगे यहाँ के, ताकि बाहर जाने की समस्या भी खत्म हो जाए और यहाँ पे मतलब स्कूल खोल दिए जाए उनका।
तो बिल्कुल कहीं ना कहीं जो विजन है वो क्लियर है। जो बच्ची स्कूल नहीं जा पाती उनके परिवार को भी कहीं ना कहीं जागरूक किया जाएगा और उनको एक अच्छी शिक्षा दी जाएगी। हमारे साथ वीर सिंह मोकलवास जी भी मौजूद हैं। यादव साहब, किस तरीके से देखते हैं, क्या विजन लेके चल रहे हैं, क्योंकि लगातार अब प्रचार तेजी से आप गति बढ़ रही है उसकी, क्या क्या चैलेंजेस आपके सामने आ रहे हैं? क्योंकि डोर टू डोर कैंपेन की बात करूं, रोड शो की बात करूं या फिर जनसभाओं की मैं बात करूं।
देखिए, हमारी जो पुत्रवधू है पिंकी, वो पहले एक टीचर थी और उनकी ऐसी इच्छाएं मुझे लगी कि ये समाज सेवा करना चाहती है, तो हमने उसको रिजाइन करा के और समाज सेवा में उतार दिया है। और वो टीचर होने के नाते बखूबी जानती है कि क्या समस्याएं हैं हमारे बच्चों के लिए।
हमारे यहाँ पर एजुकेशन की बड़ी समस्या है। अब हमने एक विचार किया है कि हम एक अपनी प्राइवेट एनजीओ टाइप की टीम तैयार करके और गांव में ट्यूशन का बंदोबस्त कराएंगे लोगों के लिए, ताकि हमारी जो बच्चियां हैं उनको ट्यूशन मिले घर पे ही। क्योंकि आजकल का माहौल इतना ख़राब है गाँव में कि गलियां में अंधेरा है तो बच्चियां शाम को कहीं जा नहीं सकती, कीचड़ है, रात को ऐसा समझ तक घूमते रहते हैं शराब पी के, मतलब बहुत बुरा माहौल है। तो उससे बचाने के लिए हम ऐसा काम करेंगे कि उनको घर पे ही शिक्षा दी जाए।
इसके अलावा क्या-क्या विजन है? जिस तरीके से सड़कों की बात करूं वो टूटी हुई है, पानी निकासी की जो इंतजामात है वो नहीं हुए, और साथ ही साथ स्ट्रीट लाइट एक बड़ा है कि शाम के पाँच बजे के बाद कहीं ना कहीं जो लोग अपने घर से बाहर निकलने में कहीं ना कहीं कतराते हैं।
हाँ, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। क्यों यहाँ पे अंधेरा होने के कारण ना शाम को महिलाओं का नहीं बच्चों का भी बाहर निकलना दुर्लभ है, क्योंकि गांव में मैक्सिमम अराजकता का सा माहौल हो जाता है शाम होने के बाद, और बिना लाइट के बड़ा मुश्किल है। तो हम इन समस्याओं को प्राथमिकता से दूर करेंगे। बाकी मैं भी समाज सेवा में काफ़ी रहता हूँ। पहले मैं गरीब कन्याओं की शादी कराता था, आज भी करा रहा हूँ। हमने एम्बुलेंस वगैरह भी पहले चला रखी है। ये चुनाव की कोई बातें नहीं है, हमने चुनाव से पहले एम्बुलेंस लगा रखी है अपने इलाके में। और जब भी मैंने बता रखा है कि मेरे आसपास के इलाके में कोई गरीब कन्या है, उसकी शादी के लिए जो कन्यादान एक राशि हम देते हैं अपनी तरफ से, वो आगे भी जारी रहेंगे और उसको और बढ़ाएंगे। स्कूलों में भी हम काम करा रहे हैं अपनी तरफ से। मैंने अपनी जीवन में कम से कम बीस हजार पेड़ लगवा दिए, पीपल, बर्ड, नीम, जिसका उदाहरण है भोंडसी के अंदर हम ट्रेनिंग सेंटर में पेड़ लगवाए पाँच सौ।
हाँ, तो बिल्कुल जिस तरीके से अब एक्यूआई लेवल लगातार बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं वो पेड़ एक कारगर साबित हो रहे हैं। और दूसरी तरफ मैं बात करूं, हम जिस तरीके से लगातार आप डोर टू डोर कैंपेन करें, किस तरीके का रिस्पांस अभी तक वार्ड नंबर 7 जो जिला परिषद गुरुग्राम का है, कैसा रिस्पांस मिल रहा है?
देखिए, वार्ड नंबर 7 जिले गुरुग्राम के अंदर हम एक तरफा जीत की तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि लोगों का रुझान वो पिछले पार्षद को देख चुके हैं जो पहले था। आने वाले बंदे जो आए वो बाहरी उम्मीदवार हैं, और हमारा क्षेत्र एक तरह से मानो तो बहुत पिछड़ा हुआ था, ना तो विधायक ने कोई विकास कार्य कराए हैं। तो हमारी 1800 एकड़ ज़मीन बीजेपी ने ले ली थी, जिसके लिए हम पिछले एक साल से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, उस पर कोई सुनवाई नहीं है। तो लोगों में बहुत रोष है। तो मुझे इसका जन समर्थन इतना भारी मिल रहा है कि हम डबल बहुमत से विजयी होंगे।
हाँ, तो बिल्कुल कहीं ना कहीं ये मेरे साथ मौजूद थी पिंकी यादव मोकलवास और वीर सिंह मोकलवास, जिन्होंने साफ तौर पे यही कहा है कि उनका जो विजन है उन बच्चियों के लिए, उन महिलाओं को सुरक्षा देने के लिए जो कि पढ़ाई में कहीं ना कहीं वो पिछड़ती नजर आ रही थी, क्योंकि पिंकी यादव मोकलवास खुद एक टीचर रही हैं और कहीं ना कहीं बखूबी वो उन महिलाओं की और बच्चियों की कहीं ना कहीं जो मजबूरी रही है, जो पढ़ नहीं पाई, उन पर वो जरूर काम करेंगे। और साथ ही साथ पर्यावरण का ध्यान रखते हुए करीबन दस हजार से ज्यादा जो पेड़ है वीर सिंह मोकलवास ने अपने जिले के साथ साथ अपने वार्ड में भी लगवाए हैं, जिसका अब कहीं ना कहीं एक्यूआई लेवल जो पोल्यूशन लेवल बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं उनको रोकने में एक कारगर मिसाल साबित हो रही है। गुरुग्राम से कैमरामैन जयदीप के साथ संजय राठौर।